योग वे आयूर्वेट की धर्ती भारत में आधुनिक विज्ञान के समायोजन से कैंसर जैसी खतरनाग विमारी से लड़ने की अध्भुत क्षमता का विकास हुआ है PET scan वे linear accelerator जैसी latest technology आज भारत में 50 से भी अधिक अस्पतालों में उपलब्ध है Tata Memorial Hospital, Rajiv Gandhi Cancer Hospital, Nanavati Hospital, Fortes Hospital, Medanta और Paris Hospital जैसे संस्थानों में विश्वे विख्यात डॉक्टर्स जैसे डॉक्टर अरुन सरोहा, डॉक्टर हरिच्च तुर्वेदी, डॉक्टर मानस कालरा, डॉक्टर विनोध रेना, डॉक्टर रमा जोशी, डॉक्टर राना पातेर, डॉक्टर विकास दुआ, डॉक्टर राहुल भारगव, डॉक्टर सुरेश अडवानी और डॉक्टर जैस विर्क जैसे डॉक्टर्स ने कैंसर के इलाज में भारत को दुनिया के अग्रणी देशों की श्रिणी में लाकर खड़ा कर दिया है तो कैंसर कई प्रकार का हो सकता है लग का कैंसर हो सकता है यह देनिक का कैंसर हो सकता है ब्रेस्ट का, प्रॉस्टेट का, तो इन सब के बीच में, बोन कैंसर कहां फिगर करता है, बोन कैंसर, also called सार्पोमा, although बहुत रेर होते हैं, less than 1% of the new cases, which are diagnosed every year, उनमें से बोन कैंसर कहलाते हैं, but जब हम बोन कैंसर की बात करें, तो उनकी treatment और उनको डाइगनोस करना, बोन कैंसर, मुख्यता, दो प्रकार के हो सकते हैं, प्राइमरी बोन कैंसर या सेकेंडरी बोन कैंसर, प्राइमरी बोन कैंसर, for example, औस्टियो सार्पोमा, इविंग सार्पोमा, कॉंडो सार्पोमा, ये प्राइमरी ली हड़ी से ही उत्पन होते हैं, secondary bone cancers वो वाले cancers कहलाते हैं जो हड़ी में फैल गए होते हैं कि शरीर के किसी और हिस्से में होते हैं for example lungs में breast में या prostate में जो हड़ी के अंदर उसके cells जो हैं वो पहुंच गए होते हैं इन्हें हम secondary bone cancers या bone metastasis कहते हैं पर हम cancer की बात करें तो आज से 20 या 30 साल पहले बड़े गिने चुने सेंटर्स इंडिया में cancer treatment प्रोवाइड करते थे जिसके लिए लोगों को cancer treatment के लिए दूर दुराके के लागों में जाना पड़ता था और काफी ट्रैवल करना पड़ता था और काफी जगाओं पर एवलेबल है बट अगर हम cancer specialist की बात करें तो वो उसी speed से हमारी country नहीं produce करवा रही है and there is a doubt of cancer specialist and especially bone cancer specialist जो bone cancer को treat करते हैं bone cancer का ilaj करते हैं इसके लिए बड़ी एक specialized treatment की जूरत है क्योंकि इसके अंदर bone cancer के अंदर ना किवल cancer वाली हड़ी को निकाल दिया जाता है plus reconstruction की जो हमने defect create कर दिया है जो हमने महाँ पर याँ create कर दिया है उसको reconstruct करने के लिए we need specialized orthopedic surgeons who have specialized in orthopedic oncosurgery orthopedic oncology who can reconstruct these defects so it is very important for these surgeons to have a orthopedic basic orthopedic training and subsequently handle these form of cancers